नमस्ते, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आज अपन डॉक्टर विशाल से बात करेंगे कि गाइनेकोमैस्टिया सर्जरी के बाद में स्कार कैसा बनता है। नमस्ते सर।
नमस्ते मुकेश। आइडियली गाइनेकोमैस्टिया सर्जरी के बाद में स्कार दिखाई ही नहीं देता। होता क्या है कि निपल एरियोला कॉम्प्लेक्स का जो गोला है और नॉर्मल स्किन के जोड़ पे आता है स्कार। निपल एरियोला कॉम्प्लेक्स की स्किन डार्क होती है, नॉर्मल स्किन उससे लाइट होती है, तो उसका जोड़ जो है सीधा नजर आता है। जब हम किसी ऐसी जगह पे चीरा देते हैं जो दो जगहों के बीच का निशान, दो जगह, दो जगहों के बीच की लाइन है, तो वो निशान उस लाइन में ओझल हो जाती है। ये बोलते हैं अपन कॉस्मेटिक इंसिजन। ये होता हुआ भी आंखों से दिखता नहीं है। जिसने सर्जरी कराई उसको दिखाई देगा, वो आईने में जाके अपने आप को देखेगा तो उसे पता रहेगा कि हाँ यहाँ इंसिजन लगाया था। लेकिन एक नॉर्मल डिस्टेंस है, एक नॉर्मल सोशल डिस्टेंस है, अगर वो शर्ट हटा करके स्विमिंग कर रहे हैं, वॉलीबॉल खेल रहे हैं, जिम में एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो कोई देख के नहीं बता सकता।
तो सर टाँके तो लगेंगे ना टाँकों का?
टाँके अंदर के लगते हैं। गाइनेकोमैस्टिया सर्जरी के बाद टाँके अंदर के होते हैं, वो अंदर ही अंदर पिघल जाते हैं, तो ऊपर से टाँके के वो क्रॉस हैच निशान नहीं बनते। तो इंसिजन की चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये है ग्रेड वन टू थ्री के लिए। ग्रेड फोर जहां पे स्किन बहुत ज्यादा है, उसमें स्किन का रिसेक्शन पैटर्न कैसा है उस पर निर्भर करेगा कि इसके अलावा और क्या इंसिजन आता है। कभी-कभी उसके नीचे एक लंबी लाइन आती है या उसके साइड में भी थोड़ा बहुत इंसिजन रहता है। और उन लोगों के लिए जिन्होंने गाइनेकोमैस्टिया सर्जरी जैसी सर्जरी कराई है मगर वो स्किन रिडक्शन है, बेसिकली मैसिव वेट लॉस के बाद कुछ लोग बेरियाट्रिक सर्जरी कराते हैं जिसमें पेट को छोटा किया जाता है या आंतों की सर्जरी कराते हैं ताकि उनका बहुत सारा वजन कम हो जाए। उस स्थिति में बाद में त्वचा लटक जाती है, उस लटकी हुई त्वचा को कॉस्मेटिक सर्जरीज की मदद से ठीक करना पड़ता है। उस केस में भी निशान लंबे आते हैं। अदरवाइज जो सामान्य गाइनेकोमास्टिया की समस्या है मेजॉरिटी बच्चों में, उसमें कोई निशान नहीं आता। तो स्कार की चिंता करने की जरूरत नहीं है, लेकिन वो निशान दिखाई नहीं देता। अब बात करते हैं अपन कि जो भी निशान आ रहा है वो तकलीफ तो देगा थोड़ा बहुत। अगर सर्जरी हुई है, कहीं टांका लगा है, तो शुरू में वो मोटा रहेगा, दिखाई नहीं देगा, लेकिन छू के देखेंगे तो मोटा मोटा लगेगा। ये करीब दो महीने लगता है। दूसरे महीने से वो और नरम होना शुरू हो जाता है, जो कि छह महीने तक पूरी तरह से नरम हो जाता है। एक समस्या जो मेरे को लोगों ने कंप्लेन की है कि निपल एरियोला कॉम्प्लेक्स गोल रहता है, सर्जरी के बाद इसका आकार थोड़ा बदल जाता है। ये टेम्पररी है क्योंकि स्कार बहुत टाइट है और मोटा है, तो वो खींच के उसकी आकार को थोड़ा चपटा सा कर देता है। लेकिन जैसे जैसे स्कार नरम होगा वैसे वैसे निपल एरियोला कॉम्प्लेक्स दोबारा से सर्कुलर हो जाएगा। रिजल्ट आप छठवें महीने तक आके देखेंगे तो पूरी तरह से नॉर्मल हो चुके हैं।
Thank you sir. जैसा डॉक्टर विशाल ने बताया कि गाइनेकोमैस्टिया सर्जरी के बाद में स्कार कैसा बनता है, वैसे तो बनता ही नहीं है, दिखाई नहीं देता, फिर भी इसके बारे में आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमसे सीधा संपर्क कर सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं। Thank you.